हाँ जय माता दी। और सुनाओ आप सभी कैसे हो? मैं उम्मीद करता हूं आप लोग सही सलामत से होंगे। माँ भगवती से यही कामनाएं करता हूं आप लोग जिधर भी रहो उधर खुश रहो। चले दोस्तों, आज ऐसा एक गुप्त मंत्र का उजागर कर रहा हूं। आप लोग घर का बंधन करना जब चाहते हो या सोच रहे हो तो भाई ये मंत्र जो बता रहा हूं, ये मंत्र को क्या करिए, उस घर में प्रयोग करिए, ताकि अंदर का जो भी भूत प्रेत बैताल जिन खबीस मरी मसान जो भी है हमेशा के लिए वो भाग जाएगा। बशर्ते बात भाई ये मंत्रों को आप उच्चारण करोगे तो ये मंत्रों को प्रयोग करोगे उस समय तो, क्योंकि आप लोग क्या करते हो कि घर का सिर्फ बंधन करने का सिर्फ आप लोग जानते हो, क्योंकि उधर का जो भी शक्ति है वो कैसे उसको दूर भगाया जाता है ये आप लोग का पता नहीं है। लेकिन जो आज मंत्र में बता रहा हूं वो मंत्र को उस घर बांधने से पहले ये मंत्र का प्रयोग करिए। आज देखिए जो भी उधर का दुष्ट शक्ति है, दुष्ट काला जादू है, तो जैसा भी वो हमेशा के लिए घर छोड़कर भाग जाएगा। बशर्ते बात क्या करना है, मंत्र जो होता है स्वयं सिद्ध है। हाँ, आप लोग जब करना जब चाहते हो या आपका जो भी पास मंत्र है वो मंत्र का जौन सा समय होमाद देते हो, हवन करते हो, उस समय ये मंत्र का पांच या सात बार क्या करिए, सिर्फ हवन कर लेना है। हवन जब कर लोगे तो क्या होगा कि ये जो मंत्र का जो शक्ति है आपके अंदर इसका ऊर्जा मिल जाएगा। जब भी उच्चारण करोगे ये जब शक्तियां जो आकर फिर आपका जो भी कार्य है वो कार्य कर देगी। बशर्ते बात क्या करना है कि घर बंधन करने से पहले ये मंत्र का प्रयोग करना पड़ेगा। बशर्ते बात क्या करना है कि भाई देखो, क्योंकि कुछ सामग्री का इसमें जरूरी पड़ेगा। क्या उल्टा सरसों, उल्टा सरसों होना चाहिए, दूसरा सामग्री नहीं, उल्टा सरसों और जो रेत होता है, बालू होता है, वो आपको चाहिए। अब बोलोगे गुरुजी कितना कितना चाहिए? देखो छोटा मोटा घर है, दो कोठरी तीन कोठरी के है, तो आप लोग क्या करिए, ढाई या तीन सौ ग्राम जैसे आप लोग के बालू लेना है, रेता लेना है, ठीक है। आ उसमें पचास ग्राम जितना उसमें उल्टा सरसों डालना है, उल्टा होना चाहिए, क्योंकि घर का जब बंधन जब करते हो तो भाई उल्टा सरसों उसमें जैसे भी आप लोग प्रयोग करते होंगे, जो साधक जब नहीं करते होंगे उसका जो बंधन जो होता है सही तरीका से सही ढंग से नहीं होता होगा, ठीक है। दस दिन बारह दिन पंद्रह दिन बीस दिन उससे क्लियर होता है, फिर वैसा ही के वैसा ही होता है। क्योंकि उल्टा सरसों का महत्व ये है कि जो भी विद्या रहता है वो पलट देता है, ठीक है, ये प्रक्रिया, ठीक है। तो आप लोग क्या करेंगे कि उल्टा सरसों और क्या करना है कि बालू जिसको रेता बोलते हैं, एक आपस में उसको क्या करना है, मिक्स कर लेना है। कोई ऐसा थाल में रख लीजिए या जो दौरी होता है उसमें रख लीजिए, ठीक है। उसको अच्छी तरह से मिला लेना है, फिर मंत्र आपको पढ़ना है इक्कीस बार। मंत्र में बता रहा हूँ, देखिए, सरसों बालू उठाओ चल, चारू चौहदी बान्ह चल, तंत्र मंत्र भूत बैताल सब बाहर चल। मंत्र खाली न जाए, हे भगवती शक्ति तोहार भक्ति अमर सतगुरु का बंदोबार। एक बार और मैं बोल देता हूँ, सरसों बालू उठाओ चल, चारू चौहदी बान्ह चल, तंत्र मंत्र भूत बैताल सब बाहर चल, मंत्र खाली न जाए, हे भगवती शक्ति तोहार भक्ति अमर सतगुरु का बंदोबार। ये मंत्र बहुत चमत्कारी है भाई। घर बांधने से पहले प्रयोग जब करना चाहते हो प्रयोग करके देखिए, लेकिन दूसरे पहले दूसरे घर बांधना होगा, उस घर में इस घर में बहुत दिल्ली आसमान के भाई फर्क हो जाएगा, इसलिए इसका प्रयोग करना है। प्रयोग बोलोगे कैसा करना है, तो प्रयोग इसको क्या करना है आपको, जैसे इस मंत्र को तो इक्कीस बार ऐसे ही पढ़ना है, या पढ़कर फिर एक बार पढ़ना है, फिर उसके जो उल्टा सरसों और बालू के ऊपर दम करना है, फिर दूसरा के पढ़ना है, फिर दम करना है, ऐसा ही, ठीक है। अच्छे तरह से उसको मिला लेना है। मिलने के बाद में क्या करना है, जैसे दो कोठरी या तीन कोठरी का जब घर है तो क्या करिए, ये थोड़ा थोड़ा उठाकर ऊपर से पहले सबसे पहले ऊपर छींटा दीजिए, ठीक है। घर का ऊपर जो छत होता है उसके ऊपर क्या करना है, छींटा देना है। बोलोगे उसके ऊपर कैसे जा सकते, सीढ़ी है तो सही है, खपड़ा उपड़ा घर है तो ऐसा थोड़ा उठा लेना है, उठाकर फिर ऐसा चारों तरफ मार देना है, क्योंकि ऊपर का जो भी शक्तियां जो रहती है kalajadu रिलेटेड या भूत प्रेत जिन खबीस मरी मसान, तो ऊपर जब ये मारोगे तो ऊपर का जो भी शक्तियां के पास रहेगा एकदम नीचे आ जाएगा, ठीक है। क्योंकि ऊपर जो होता है वो बंदिश हो जाएगा, उसके बाद में नीचे जब आ जाएगा तो बोलना है उसमें भी थोड़ा सब उधरे भाई नहीं छीट देना, थोड़ा सा उसमें से उबारना है, ठीक है। यही हिसाब से काम करिए कि चारों तरफ छत या ऊपर छान जब होगा उसके चारों तरफ आपको डाल देना है, ठीक है। उसके बाद में जो भी शक्तियां रहेगी उसके ऊपर से एकदम नीचे में आ जाएगी। तो फिर नीचे में थोड़ा सा उसमें से क्या करना है, सरसों और बालू से थोड़ा सा उसमें से क्या करना है, फिर घर में चारों तरफ आपको डाल देना है। हर रूम में हर कोठरी में क्या करना है, उसको एकदम छीड़ देना। छीड़ दोगे तो उधर से भी शक्तियां वो ले पाता हो जाएगी, यानी कि अंदर के साइड में भाग जाएगी। अब भा, भागेगी किधर, आपका घर का आसपास में जो भी माता बहनों घर रहती है, जो भी भाई के घर में, उसी में। क्योंकि देखो आप लोग तो नए होते हो, उसी के कारण से आप लोग पता नहीं लग पाता है कि ये शक्तियां जो होती है बंधन जब कराते हैं तो किधर भागती है। तो इसका विषय में एक अलग से वीडियो बना दिया जाएगा, ठीक है। आ जैसे मान लीजिए आपके घर में शक्तियां जब परेशान कर रही है तो टोले मोहल्ले का सब आदमी का परेशान हो करती है। आप अपना बंधन छनन जब करवा लेते हो तो उसका जो नजर होता है, उसका ध्यान होता है आपके घर के ऊपर से उसका हट जाता है, दूसरे दूसरे घर पर क्या होता है कि वो परेशान करेगी और वो लोग के बर्बाद करेगी, ठीक है। आपका उसका दिमाग में चलो इसको भी परेशान करूंगा, लेकिन परेशान करने के सोचेगी, लेकिन आपका घर का आसपास में आएगी तो क्या होगा, उसका दिमाग जो होता है एकदम पलट जाएगा, छोड़ो हटाओ, चाहे उसको दिमाग में ऐसा ख्याल आ जाएगा हाँ कि पहले से मैं इसको परेशान किया हूँ, छोड़ दो। ये हिसाब के उसको क्या होता है कि जो शक्तियाँ होती है, जो बंधन का खासियत है, बंधन का चमत्कार है, यही शक्तियों के साथ में क्या होता है कि छल करता है। और छल करने की वजह से उस जो शक्तियाँ होती है एकदम भाग जाती है, ठीक। तो इसके क्या करिए आप लोग प्रयोग करिए, इसका लाभ लीजिए, ठीक है, क्योंकि बहुत चमत्कारी है और बहुत अच्छा रिजल्ट इसका आता है। आपके घर में जो भी किया कराया रहेगा हमेशा के लिए क्या होता है कि वो भाग जाता है छोड़कर, ठीक है। आपके आसपास में जो भी माता बहन है, जो भी इंसान है, उसको परेशान करेगी, ठीक है, लेकिन आपका बकस देगी, क्योंकि बंधन आप लोग बार बार करते हो, लेकिन क्या करते हो, साइड साइड बंधन कर देते हो, लेकिन बीच में जो भी शक्तियां रहती है ऊपर से आती है फिर चल जाती है, ठीक है। और फिर भी जो परेशानी रहता है, जो दिक्कत रहता है, तकलीफ रहता है, वैसे ही के वैसे ही रह जाता है, ठीक है। तो ऊपर छींटा लगाना है, नीचे में कर देना है, और जो बचेगा आपका जितना भी जमीन है, जो भी माता बहनों का जमीन को बंधन जब कर रहे हो तो उसको चारों राउंड करना है। अब क्योंकि चौहदी में देखो कभी भी क्या होता है कि बंधन जब होता है चौहदी लेकर बांधा जाता है, लंबाई चौड़ाई चारों साइड का जो होता है वो मिलाकर फिर उसको बंधन किया जाएगा, ठीक है। जब तक ला उसको प्रॉपर क्या होता है सेंटर में जब तक ला नहीं बैठाओगे, जब तक ला जो बंधन होता है सही तरीका से नहीं होगा, ठीक है। क्योंकि ऐसा करके ऐसा करके फिर ऐसा करके बंधन किया जाएगा, ठीक है। जितना उसका जगह जमीन है, जितना में घर बनवाया है, वो सब में क्या होता है कि मिलाकर फिर बंधन किया जाता है, फिर जाकर भाई वो हमेशा के लिए बंधन जो होता है आप लोग कर पाओगे। और सही तरीका से जो एक बंधन करने का विधि होता है, सही तरीका से विधान होता है, ये हिसाब से होता है। आ नहीं तो आप लोग क्या करते हो, ऊपर कोई व्यवस्था नहीं रखा रख देते हो, नीचे कोई व्यवस्था नहीं रखते हो, छाई चौहदी में क्या होता है बंधन कर देते हो, हो गया, तो उतने से भाई आप लोग का कार्य नहीं चलता है। क्योंकि घर का एक बंधन करने का एक नियम है, चारू चौहदी ऊपर नीचे के बंधन किया जाता है, फिर जाकर आपका कार्य होता है, ठीक है। तो ये जो विधि होता है, जो भी मेरा भाई जो अभी नया है उनके लिए मैं बताया, जो पुराना है उसको पता नहीं है तो क्या करिए, ये जो मैं प्रक्रिया में बताया, जो मंत्र में बताया, जो विधान बताया, इसको क्या करिए, जो भी बंधन पहले से किए हो उसका रिजल्ट मिलाइए, इसका प्रयोग करके फिर इसका रिजल्ट मिलाइए। आपको देखोगे यकीन नहीं करोगे, वो घर का बंधन में इस घर का बंधन में जैसा भी आप लोग फर्क पा सकते हैं, उससे ज्यादा चमत्कारी इसमें होगा, ठीक है। तो बात इधर होता है, आ लाभ भी इसमें ज्यादा मिलेगा, क्योंकि ये जो मंत्र होता है बहुत चमत्कारी मंत्र होता है, ऊपर से लेकर नीचे तक, ठीक है। और ये जब कर दोगे तो आपके पास जो भी मंत्र से आप लोग बंधन करते हो तो फिर क्या करिए, इसी के ऊपर दोहरा दीजिए, क्योंकि ऊपर नीचे तो ये मंत्र से आपका कार्य हो गया, लेकिन चौहदी जब आप लोग बंधन जब करते हो तो क्या करिए, वो अपना भी मंत्र से ये तो हो गया, फिर अपना मंत्र फिर सरसों बालू मंगाइए और फिर क्या करिए उसमें पढ़िए, फिर चौहदी लेकर फिर बांध दीजिए, डबल उसमें क्या होगा सुरक्षा हो जाएगा।
क्योंकि जितना सुरक्षा घर में मंत्र का प्रयोग करते हो सेफ्टी देने के लिए, एक से करो, दो से करो, तीन से करो, जितना मंत्र से जब करते हो, जितना विधि से जब करते हो, उतना वो घर का सेफ्टी होगा, उतना माता बहन में क्या होता है दुख और तकलीफ से उसको छुटकारा मिलेगा, ठीक है। जैसा भी भाई करो, सही तरीका जो होता है एक घर बंधन करने का, ठीक है, वो अपनाइए। आइए अपने जीवन काल में ये मंत्र का क्या करिए आप लोग प्रयोग करिए। विधि विधान कोई बड़ा नहीं है, नवरात्रि आएगा, कोई भी एक पंचमी, सप्तमी और नवमी को क्या करिए, सात सात बार या पाँच पाँच बार आहुति सिर्फ डाल दीजिए या नौ बार डाल दीजिए, और फिर उतने से मंत्र का क्या करिए कि आप लाभ लीजिए, इक्कीस बार पढ़ना है, पढ़कर फिर अपना काम कर लेना। तो आज के लिए मैं इतने में बोलूंगा, ठीक है। आइए अभी तक मेरा यूट्यूब चैनल apan deshi gyan subscribe नहीं किया तो सब्सक्राइब करिए, आप मेरा साथ में जुड़ जाइए। जुड़ जाओगे तो एक फैमिली और एक परिवार के तरह हो जाएंगे, ठीक है। जो भी आपके आसपास में जो भी भाई है तंत्र विद्या में जो रुचि रखता है, नया हो या पुराना हो या आपसे छोटा हो या बड़ा, उसे मेरा मतलब नहीं। मेरा मकसद यही है जो भी देहाती ज्ञान जो होता है वो प्रचार करना, ठीक है। देहाती जो तरीका होता है, विधि होता है, आप लोग का बताना, ताकि ये प्रयोग करके आपका जो भी समस्या होता है, आपका माता बहन जो भी आपके पास आती है उसका समस्या को हल हो, जैसा भी हो हो। मेरा मकसद यही है, ठीक है। तो उन तक मेरा वीडियो जो होता है शेयर करिए ताकि मेरा वीडियो का भी लाभ वो लोग ले सके। चलिए आज के लिए मैं इतने में बोले, अभी के लिए चलता हूँ। जय माता दी, जय होटल।